अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे Nariyal Ajwain Ka ChuranAjwain <clears throat> इसके लिए लेंगे हम एक नारियल खिसा हुआ, देखो इस तरीके से, है ना। पाव किलो गुड़ मैंने काट के रखा हुआ है, दो टेबलस्पून देसी घी है और दो टेबलस्पून अजवाइन है। सबसे पहले हम एक बर्तन लेंगे, उसमें हम अजवाइन को कम आंच पे भुनेंगे। देखो इसकी खुशबू आना चालू हो गई। हम गैस को बंद करेंगे और एक बर्तन में गुड़ लेंगे, उसमें हम दो टेबलस्पून सिर्फ पानी डालेंगे, इसलिए कि वो गुड़ जो है वो जल्दी से अच्छे से पिघल जाए। ज़्यादा पानी नहीं लेना, मैंने सिर्फ दो टेबलस्पून लिया है, देखो बताई भी हूँ मैंने। और इसे थोड़ा फास्ट रख के जल्दी से इसको पिघलने देंगे हम, ना। जैसे ये पिघल जाएगा उसमें हम नारियल डालेंगे, खिसा हुआ जो है वो। देखो ये पिघल गया। अब इसमें हम नारियल डालेंगे। ये ना जचकी में बनाया जाता है डिलीवरी में, और ये बहुत टेस्टी होता है खाने में। इसको सर्दी में भी लोग खाते हैं बना के, और ये बहुत अच्छा होता है। और इसको एक महीने तक भी रखे तो ये ख़राब नहीं होता है, अच्छे से पैक डब्बे में रखेंगे तो। देखो ये ना मैंने एकदम स्लो आंच पे रखा हुआ है, जो गुड़ पिघला रही थी तो मैंने फास्ट गैस से रखा हुआ था, अब एकदम कम आंच पे रखा हुआ है। अब ये हो गया है थोड़ा, जैसी वो मिक्स हो जाएगा ना अच्छे से गुड़, तो फिर उसमें हम अजवाइन डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके, उसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी इसे हिलाएंगे दो मिनट तक, फिर हम घी डालेंगे। देखो ये भी हो रहा है ना। अभी इसमें हम घी डाल के इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। कितना अच्छा कलर आ गया ना इसका, और गुड़ चिकना रहेगा उतना अच्छा होता है ये, उतना अच्छा बनता है ना। देखो मैंने कितना स्लो रखा हुआ है ना गैस, इस तरीके से ही रख के बनाए, वरना ये जल जाएगा, कच्चा रहेगा नारियल, फिर खाने में भी मज़ा नहीं आएगा। देखो इसने बर्तन छोड़ना शुरू किया है, इसका मतलब ये हो गया है। इसको बनाने ज़्यादा टाइम नहीं जाता है, सिर्फ दस से पंद्रह मिनट ही इसको बनाने में लगते हैं। देखो ये रेडी हुआ। अभी हम गैस बंद किए और इसे अभी हम सर्व करेंगे ठंडा करके। और इसे ठंडा होने तक भी थोड़ा-थोड़ा हिलाते रहना चाहिए, नहीं तो नीचे गरम डेगची रहेगी ना तो उसमें पकड़ लेगा ये। देखो इसे अभी हम सर्व कर रहे हैं, है ना, कितना अच्छा हो गया है। आप भी बनाएं, आप भी ट्राई करें।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे मम्मा की recipe acchi lagi हो तो हमारी video को like kare, share kare और hamare channel को subscribe kare. Thanks for watching.